हरत का एतियासिक चंद्रियान मिसन कामयाबी के आखिरी मुकाम पर पहुँच गया है चंद्रियान 3 का लेंडर विक्रम अब चांद के काफी नजदीक चक्कर लगा रहा है सुकरवार को साम चार बजे उसकी रफ्तार को कम करने की इसरो की डीबूस्टिंग प्रिक्रिया कामयाब रही अब लेंडर विक्रम और रोबर प्रग्यान चांद से अधिक्तम 157 किलो मीटर की दूरी वाली कक्षा पर है इसरो आज रात दो बजे चंद्रयान 3 के विक्रम लेंडर को डीबूस्टिंग के जरिये चंद्रमा के और करीब लाएगा डीबूस्टिंग यानि स्पेस क्राप्ट की रफ्तार को धीमा किया जाएगा इस ओप्रेशन के बाद लेंडर की चंद्रमा से नियुनतम दूरी 30 किलो मीटर और अधिकतम दूरी 100 किलो मीटर रह जाने की उमीद है अभी विक्रम लेंडर की चंद्रमा से सबसे कम दूरी 113 किलो मीटर और सबसे जादा दूरी 157 किलो मीटर है इस रोने 18 अगस्ट को डी बूस्टिंग के जरिये लेंडर की आर्बिट गटाई थी डी बूस्टिंग में यान के चलने की दिसा के अपोजिट डाइरेक्शन में थ्रस्टर फायर किये जाते हैं सबसे कम दूरी से ही 23 अगस्ट को साम 5 बज कर 47 मिनट पर चंद्रियान की सौप्ट लेंडिंग का प्रियास किया जाएगा अगर 23 अगस्ट को लेंडिंग में कोई समस्य आती है तो एक महिने बाद दुबारा लेंडिंग का प्रियास किया जाएगा क्योंकि चंद्रियान 3 को अगली सुवह का इंतिजार करना होगा जो वहां 28 दिन बाद होगी बता दे कि इससे पहले 17 अगस्त को चंद्रियान 3 के प्रोपल्सन मोडिूल को लेंडर रोवर से अलग किया गया था अलगाओ के बाद लेंडर ने प्रोपल्सन मोड्यूल से कहा इस दोरान लेंडर पर लगे कैमरे ने प्रोपल्सन मोड्यूल की फोटो के साथ चंद्रमा की भी तस्वीरें खीची थी चंद्रियान के लेंडर के चार पैरों के पास लगे 800 न्यूटन सकती के एक एक थ्रस्टर की बदोलत डीबूस्टिंग प्रिक्रिया संबब होगी दो दो थ्रस्टर दो चरणों में काम करेंगे 30 किलो मीटर की उचाई से लेंडिंग प्रोसेस शुरू की जाएगी लेंडर की रफ्तार को 1680 मीटर प्रती सेकेंड से 2 मीटर प्रती सेकेंड पर लाया जाएगा लगभग 100 मीटर की उचाई पर पहुंचते ही लेंडर सतय को इसकेन करेगा और देखेगा कि कहीं कोई बाधा तो नहीं है उसके बाद सौफ्ट लेंडिंग के लिए नीचे उतरना सुरू करेगा लेंडर रोबर दोनों ही पावर जनरेट करने के लिए सोलर पैनल यूज़ करेंगे अभी चंदरमा पर रात है और तेज तारीक को सूर्य उदे होगा इसलिए उसी दिन सौफ्ट लेंडिंग का प्रियास किया जाएगा पतादें की 22 दिन के सफर के बाद चंदरियान 5 अगस्त को साम करीब 7.15 मिनट पर चंदरमा की कक्षा में पहुँचा था तब उसकी स्पीड को कम किया गया था ताकि यान चंदरमा की ग्रेविटी में कैप्चर हो सके इस्पीड कम करने के लिए इसरो बैगयानकों ने यान के फेस को पलट कर करीब आदे घंटे के लिए फायर किये थे चंद्रियान ने जब पहली बार चंद्रमा की कच्छा में एंट्री की थी तो उसके आन बोर्ड कैमरों ने चांद की तस्वीरें भी कैप्चर की थी इसरो ने अपनी वेब साइट पर इसका एक वीडियो बना कर शेयर किया जिसमें चांद की सताय पर मवजूद खड़े साप दिखाई दे रहे हैं अब रों का सिल्सिला जारी रहेगा देखते रहिए जन प्रवाद नमस्कार